नमस्कार सिल्क टीवी देख रहे हैं आप मैं हूँ आपके साथ सत्यम आईए करते हैं खबरों की शुरुआत सबसे पहले नज़ा डालते हैं आज की हेड्लाइन्स पर पांच महने बाद रेल का परिच्चालन हुआ शुरू भागलपुर से दिल्ली के लिए रवाना हुई स्पेसल ट्रेन मांसिक तनाओ के कारण इंजिनरिंग के चातर ने फंदे से जूल कर दी अपनी जान घर में मचा कोहराम पुर्व केंद्रिय मंत्री ने युवाश रमवाद कारिक्रम में की सिर्कत नितिश शरकार पर साधा निसाना कहा डबल इंजिन की सरकार को जनता सिखाएगी सबग टीनवी में बन रहे है अलसंक्यक कल्यान चात्रवास का इबीबीप कारिकर्ताओं ने किया विरोध कॉलिज परसासन के खिलाप की जमकर नारेवाजी और समान समारो आयोजित कर जिले भर के शिक्चक को किया गया समानित पीटिये ने सेक्चनिक संस्थान खोलने की सरकार से लगाई गुहार अब समचार विस्तार से कोरोना महमारी को लेकर देश भर में लोगडॉन लगाये जाने के बाद केंद्र सरकार द्वारा ट्रेनों का परिचालन बंद कर दिया गया था जिससे लोगों को काफी परेशानियों का सामना करना पड़ रहा था लेकिन शनिवार को साड़े पांच महा के बाद भागलपूर से पहली स्पेशल ट्रेन विक्रम सीला एक्स्प्रेस दिल्ली के लिए अपने नियत समय से रवाना हुई बागलपूर के इस्टेशन अधिक्चक समर कुमार सिंग, इस्टेशन मास्टर विक्रम सिंग, प्रमोध कुमार, बीके महराज, सी आएटी, आरेन पासवान, सीनियर, सेक्सन इंजिनियर, दिवाकर जहा समेथ कई रेल अधिकारियों ने हाथ हिला कर यात्रियों को अच्छा वेवस्था की कमान, आरपी अफ और जी आरपी के जवानों ने समाली, इस्टेशन पर भील जमाना हो, इसके लिए बिना कनफम टिकट के किसी भी यात्रियों को प्लेटफॉन पर जाने की अनुमती नहीं दी गई, हलांकि इस्टेशन पर इसर पर काफी संख्या म चात्रों एवं यात्रियों की भी उड़ दिखी, वहीं रेल्वे परशाशन की ओर से सारी रिख दूरी का पालन करने के लिए यात्रियों को दिशा निर्देश दिया गया, बतादें कि यात्रा के दौरान रेल्वे की ओर से चादर, कंबल, परदा और भोजन उपलब्द नहीं कराया जाएगा जबकि सभी यात्रियों के मोवाइल में आरोग यसेतू एप होने के साथ ट्रेन खुलने से 90 मिनट पूर वेश्टेशन पर पहुंचना अनिवारी है आज 176 दिन के बाद स्पेशल बिक्रमसला खुली है बन करके रेलवे बोर्ट के आदेश से इसमें हमारे CIT के तरफ से थर्मल स्क्रिनिंग और आपका टिकट चेक टिकट में आरोग एप सोसल डिस्टेंस सभी का पालन किया गया है बिना टिकट वाले को इंटी नहीं मिली है वेटिंग लिस्ट वाले को इंटी नहीं मिली है और इसके बाद जो है मेरे प्रसासन के करफ से भी बहुत सतक जी आर्पी और पेपर हैं है सपाय की भी अच्छी वेवस्था थी कहलगाओं एंटी पीसी के अवासिया परिसर में शुक्रवार को इंजिरनिंग के छातर ने गले में फंदा डाल कर अपनी जान दे दी मृतक छातर की पाचान एंटी पीसी में कारिरत सुरेंदर परसाद सिंग के किस वर्सिय पुत्र अतुल कुमार की रूप में हुई है गटना के तुरंदबाद छातर के परिजन उसे लेकर अंटी पीसी के जीवन जोती अस्पताल पहुँचे जहां डॉक्टरों ने जाच के बाद उसे मृत घोसित कर दिया वहीं गटना की सूचना मिलते ही अंटी पीसी थाना पुलिस मौके पर पहुची और शब को कबजे में लेकर पोस्ट माटम के लिए भेज दिया गटना को लेकर बताया जा रहा है कि मृतक चातर पढ़ने में काफी तेज था और वह इंजिनिरिंग परिक्षा की तैयारी कर रहा था ये डवली मेंस की परिक्षा में खराब रिजल्ट आने की आशंका में वह मानसिक तनाव से ग्रसित हो गया और अंत में उसने मौत के फंदे से जूल कर अपने इह लिला समाप्त कर ली मृतक के पिता ने बताया कि शुक्रवार की दोपहर अतुल अपने कमरे का दरवाजा बंद कर पढ़ाई कर रहा था जब वह ऑफिस से खाना खाने घर पहुचे तो अतुल को खाना खाने के लिए आवाज दी लेकिन अंदर से कोई जवाब नहीं मिला उसके बाद खिडकी से जहाक कर देखा तो अतुल पंखे से जूल रहा था गटना के बाद से घर में कहरा मच गया है भागलपुर के तिलकामान जी इस्तित विवाभवन में शनिवार को यूनाइटेड डेमोक्रेटिक एलाइंस की ओर से जागो बेरुजगार बदलो भरष्ट सरकार यूवा समवात कारिक्रम का यो जन किया गया कारिक्रम के अतिति पुर्व केंद्रिय मंत्री सह यूडिये के राष्टी संयोजक यश्वन्त सिन्हा ने यूवा समवात कारिक्रम में पार्टी के कारिकरताओं एवं यूवाओं से समवात किया और बिहार सरकार को सत्ता से उखाड फेकने की बात कही यश्वन सिन्हा ने कहा कि बिहार सरकार और भालत सरकार के कारिकाल में जनता की हालत काफी खराब है और इसी को लेकर UDA अन्य दलों को एक साथ आने एवं बिहार सरकार को उखाड फेकने के लिए एक जूट होने का आवाहन करती है इस दावरान केंदरी सरकार और रासरकार की नीतियों पर भी कई शवाल खड़े किये गए वहीं भारतिया सब लोग पार्टी वंचित समास पार्टी समयत कई दलों के कारिकरताओं ने कारिकरम को संबोधित किया और कहा कि बिहार विधानसवाद चुनाओं में सभी 243 विधानसवाद सीट पर UDA के परतियासी चुनाओ लणेंगे मौके पर पुर्व केंद्री मंत्री, नागमनी कुश्वाः, पुर्व सांसद अरुन कुमार, आसुतोस पाठक, सुल्तान गंज विधानसवापरतियासी अरुन मंडल, रोशन राठोर, भोला यादव, कुंदन साह, छोटु समयत कई ने तायवम कारिकरता मौजूद थे परसासन ने प्रचार ये प्रोफेसर संजे कुमार चोधनी से अलसंक्यक होश्टल निर्मान की जानकारी मांगी थी, वहीं शनिवार को TNB कॉलेज परिसर में बन रहे अलसंक्यक छात्रावास का अखिलवार्ती विध्यार्थी परिसत के कारिकरताओं ने विरोत किया, वि हात्रों के साथ भेद भाव कर अलसंक्यक छात्रावास बनाया जाना न्यायोचित नहीं है, वहीं कारिकरताओं ने विश्व विध्याले परसासन से छात्रावास निर्मान कारी को अविलम रोकने की मांग की है, अखिल भारती विध्यार्थी परसत द्वारा TNB महाविध् अलसंक्यक छात्रावास के बिरोद में हम लोग यहां पर उपस्टित हुए हैं, क्योंकि TNB प्राचार से हम लोगों ने बात की और मान्य कुलपती से किसी को भी जानकारी नहीं है, और प्राचार ने एक लेटर भी जारी करते विए कुलपती महोदे को बेजा है, कि जो ए स्थित रेश्मी केमेस्ट्री क्लासेस में हुआ, कारिक्टरम की अध्यक्षता युवाच एतना कलब के अध्यक्षे डॉक्टर अशोक कुमार आलोक ने की, इस दोरान कलब के वाइस परसीडेंट अजे कुमार यादव ने कहा, कि शिक्षक समान समारों का आयोजन 5 सिप्त समारों में डॉक्टर अमरेंद्र कुमार यादव, डॉक्टर शिंधू गुपता, डॉक्टर संधिया यादव, ललन कुमार, ABC स्कूल के निर्दिशक, विने कुमार, उमाशंकर, सुनिल कुमार समेत कई सिक्षकों को सम्मानित किया गया, इस अबसर पर डॉक्टर को एक मंच पर बुला कर सम्मान दिया गया है मौके पर मौझूद पीटिये के पदादिकारी और सदस्यों ने युवाच एतना कलब का अभार प्रकट करते हुए इस तरह के आयोजन को सरहानिया कदम बताया और संस्था के सलिस्था ग्रहन करने की इक्षा जताई अब ये प्रावेट टीचर एसोसियेशन जो हैं तो ये दिन रात बच्चों को सुंदर बनाने के लिए उनको संसकार देने के लिए ग्यान देने के लिए दिन रात परयास करते हैं और उनको सरकार के तरफ से कहीं कोई बेतन या कोई मान दे नहीं दी जाती है तो निश्चित आज हमारे युवा चेतना कलव के द्वारा भागल पूर जीले के प्रवेट टीचर को सम्मानित करने का काजकरम रखा गया है चुकि करोना काल है इसमें सोचल डिस्टेंस का परियोग करके हम लोग इस सम्मान समारों को संपन कराने में मात्पुन भुमीका निवाने जा रहे जिसको लेकर सहर में जगा जगा तलाशी अभियान चलाया जा रहा है। चापेमारी अभियान चलाया गया। इस दोराण पिकप वेंड की तलासी लेने पर मूली एवं चोकर की नीचे छिपा कर रखे गए 60 काटून विदेशी शराब को बरामत किया गया। अब वक्त हो चला एक छोटे से ब्रेक का मिलते हैं ब्रेक के बाद। बच्चा जब जन्म लेता है तो कई बार बच्चा तुरत रही रोता है रोने में देर हो जाता है। ऐसे में बच्चा च्छतिक रस्थ हो जाता है और उसके बच्चने की सम्मावना कम हो जाती है और यदि बच्चा तो भविस्वें उसमें बिकलांगता की समस्या आती है। जिसे CP कहते हैं जिसका कोई माकूल इलाज नहीं है और जिन्दगी भर बच्चा बिकलांगता से जूच सकता है। ऐसे में पूरे संसार में कूलिंग ठिरेपी का सहरा लिया जाता है। जन्द से ठीक 6 घंटा के अंदर यदि उसको कूलिंग ठिरेपी दिया जाए तो उसका CP की समस्या कम होती है और बच्चने की भी संभावना बढ़ती है। पहली बार बिहार जारकंड में आपके सहर के स्ने नवजासिसु बालसेवा के अंदर में या मशीन उपलब्ध है। कभी भी ऐसी बात हो कि बच्चा रोने में बिलंब हो गया तो आप स्ने नवजासिसु बालसेवा के अंदर में जरू संपर करें। मत दाता की कोई भी बात 1950-1950 चाहे शिकायत या सुझाओ 1950-1950 चुनाओ के पहले चुनाओ के बाद 1950-1950 मत दाता सुची में नाम जोड़े के प्रक्रिया ओनलाइन रजिस्ट्रेशन बूत के जानकारी वोटर कार्ड कई से बनी ऐसन सारा सवाल के जवाब मिली 1950 पर ए चुनाओ बस एगो नमबर याद राखी भारत निरवाचन आयो के टोल फ्री मत दाता हल्प लाइन नमबर 1950 अब कौनो मत दाता बिहार के कौनो कोना से कार्याले अवधी में 1950 पर कौल कर सकता 1950 से अब मत दाता जानी अपन हग के जानकारी मुख्य निरवाचन पतादिकारी बिहार द्वारा जनहित में जारी मन की उदासी नस, सिरदर्द, हिस्टीरिया पागलपन, मिर्गी अनिंद्रा, शेक्स रोग एवं नशा जैसे पुरानी शराब गांजा, भांग ड्रक्स एवं किसी भी प्रकार के पुराने नशे के इलाज ही तू शंपर्क करे भागलपूर इस्थित आनंद क्लिनेक जो कलसंटेंट नीरो साइकाट्रिस्ट सेक्सोलोजिस्ट, डी एडिक्सन थेरेपिस्ट के मसहूर डॉक्टर, रिशी आनंद की देख रिखमी किया जाता है अत्याधुनिक सुविधाव से लैस इस अस्पताल में EEG, ECT एवं MBT के साथ-साथ मरीजों के भरती हेटू 24 घंटे AC, नान-AC, जेनरल एवं स्पेशल वार्ड की सुविधाव उपलब्ध है आनंद क्लिनिक लाजपत पार्क, घंटागर के उत्तर मोक्षदा स्कुल के समीप मशाक चक भागलपूर, बिहार Lifeline CT Scan and Digital X-ray डॉक्टर शशिकर, MD Radio Diagnosis द्वारा संचालित Lifeline CT Scan and Digital X-ray में अत्यादनी तक्नीक से सभी परकार के Radio Diagnosis की सुविधा पिछले आठ साल से उपलब्ध है भागलपूर का पहला Digital 1.5 Tesla Whole Body MRI Scan Multi-Slices Whole Body CT Scan अत्यादनीक अल्टरासाउंड मेशीन से 2D, 3D, 4D कलर डोपलर अल्टरासाउंड गाइड़ेट पाने निकालना अत्वा प्रेगनेंसी का लेवल 1 या लेवल 2 की जाज की सुविधा Digital X-ray से सामान X-ray के साथ-साथ IVP, RGU, HSG की जाज Digital Dental X-ray से पूरे जबडे का O-PG अत्यादनीक पैथोलोजी की व्यवस्था खोन, पेशाब, आदी जाज के लिए बाहर जाने की जरुरत नहीं हवादार प्रतिक छाले एवं सुद्ध पेजल के व्यवस्था कोरोना संक्रमन के प्रती सचेत वर सुरक्षित व्यवस्था Lifeline CT Scan and Digital X-ray का रिपोर्ट सभी बड़े अस्पतालों वर डॉक्टरों द्वारा मानने है Lifeline CT Scan and Digital X-ray Lifeline CT Scan and Digital X-ray Lifeline CT Scan and Digital X-ray ब्रेक के बाद फिर से आपका स्वागत है बढ़ते एकली खबर की और नीट परिक्षा को लेकर छात्रों की सुविदाओं को देखते वे भागलपूर नगर निगम के उप महापौर सहलोचपानिता राजेश्वर्मा के द्वारा पटना के लिए परिवहन की व्यवस्था की गई है शनिवार को राजेश्वर्मा ने लोचपा नेतरी संगीता तिवारी की मौझूदगी में नीट परिक्षारतियों को लेकर पटना जा रही दो बसों को हरी जंडी दिखा कर रवाना किया इज़रा नीट परिक्षा में शामिल होने वाले सौ परिक्षारतियों को अल वहन की वेवस्था की गई है ताकि समय रहते नीट परिक्षा देने वाले चात्र छात्रा अपने परिक्षा के अंदर तक पहुत सकें। उन्होंने कहा कि लॉकडाउन के कारण आवागवन के साधन में काफी परिशानी हो रही है और ऐसे में परिक्षार्तियों को परिक्षा के अंदर तक जाने की चिंता सता रही है इसी को देखते वे यह पहल की गई है जाम 13 तारिक को पटना में होना है जिसके लिए अभी कुरोना काल में ट्रेने नहीं चल रही है बच्चों के साथ बहुत परिशानी है और भागलपूर जीले के जितने भी ऐसे नौजवान साती है नातनगर के गोसाइदासपूर निवासी जवहार यादव की मथूरापूर हाट के समीप गोली मार कर हत्या कर दी गई थी जिसके बाद पुलीस ने मृतक के भतीजे के बयान पर विक्रम यादव सहित आधा दरजन लोगों के विरुद प्रात्मी की दर्च की थी इसी को लेकर एसपी पूरण जहा के नेतुरित में नातनगर, मदू सुदनपूर और ललमठिया पुलीस ने शनिवार को बाबू टोलाइस्तित विक्रम यादव के घर को कुरकी किया कुरकी के दावरान घर के अंदर रखे फरनीचर, बरतन, एवं परवेश द्वार पर लगे गेट को उखाण लिया गया साथी पुलीस ने आरोपी को कोट के समक्छ हाजिर कराने की बात परिवार वालों को कही एसपी पूरंज्छा ने बताया कि गोसाई दासपूर हत्याकांड का मुख्यवियुक्त विक्रम यादव अब तक पुलीस की गिरप्त से बाहर है कांड के मुख्यवियुक्त विक्रम यादव सहित गोल्डन साह और नीरस साह फरार चल रहे हैं जिनकी गिरपतारी के लिए उनके ठीकानों पर लगातार चापे मारी की जा रही है भागलपूर के नवगच्छिया में आगामी विधान सभा चुनाओ को लेकर भाजपा ने ताकत जोकनी शुरू कर दी है पाटी के राष्ट अध्यक्छ जेपी नड्डा के निर्देश पर अररिया के भाजपा सांसत परदीप सिंग नवगचिया पहुँचे नवगचियानुमंडल अस्पताल का बुरा हाल है शुक्रबार की सुभर जिला बीस सूत्री कमीटी के उपाध्यक्छ सजदियू के जिला ध्यक्छ विरेंद कुमार सिंग द्वारा किये गए और चक निरक्छन में वियापक पैमाने पर अनिमित्ता पाई गई वहीं प्रसब कराने आई मक्खा तकिया की गुडिया देवी ने बताया कि खुशबक्ती के नाम पर उनसे तीन सौ रूप है और लेबर रूम से वाट रूम तक पहुँचाने का एक सौ रूप है वसूला गया निरक्छन के दौरान नास्ते में भी बड़ी हेर फेर देखने को मिली मरीजों के प्लेट से अंडा गायब था जबकि 200 एमल दूद की जगह महज, 50 एमल दूद और 6 ब्रेट की जगह सिर्फ 2 ब्रेट ही दिये जा रहे थे निरक्छन के दौरान जिला ध्यक्छ ने मरीजों को फर्स पर लिटाए जाने पर काफी नाराजगी जताई विरेंद कुमार सिंग ने कहा कि सरकार की तरफ से रोगियों की सुविधा के लिए सभी परकार की वेवस्था की गई है लेकिन अस्पताल परवंदन अपनी खाना पूरती कर रहा है और सरकार को बदनाम करने के लिए अस्पताल में अवैद बशू लीक कराई जा रही है वेवस्था को जानबूच कर लचर और घटिया बना दिया गया है उन्होंने कहा कि सभी जिम्मेदार लोगों पर कारवाई की अनुशन साख की जाएगी जबकि अस्पताल उपादिक्चक डॉक्टर एके सिन्हा ने कहा कि दोशी पाए जाने के बाद कारवाई की जाएगी और हल हालत में अस्पताल की वेवस्था में सुधार किया जाएगा मुंगेर जीला अंतरगत तारापूर थाना चेत्विस्तित पावर हाउस के समीप एक शक्स की धारदार हतियार से गला रेत कर हत्या कर दी गई मुरितक की पाचान भागलपूर निवासी सुधाकर जाके 27 वरसी अपुत्र रोशन जा के रूप में हुई है घटना को लेकर बताया जा रहा है कि रोशन जाव वेल्डिंग दुकान में काम करता था और शुक्रवार की रात अपना काम समाप्त कर घर लोट रहा था इसी दरान रास्ते में अपराधियों ने गला रेत कर उसकी हत्या कर दी शनिवार को अस्थानिया लोगों ने नहर की नारे शब देखा तो इसकी सूचना पुलीस को दी वहीं जानकारी मिलते ही तारापूर पुलीस घटनास तलवर पहुँची और शब को पोश्ट माटम के लिए मुंगेर भेज कर जाच में जुट गई है इधर मिली तक के परीजनों का रो रो कर बुरा हाल है मागलपूर के पटेल चौक पर शनिवार को युवासक्ती की और से मुख्यमंतरी नितीश कुमार का पुतला दहन किया गया इस दोरान युवासक्ती के कारिकरताओं ने सीम और बिहार सरकार के खिलाप जमकर नारिवाजी की और शेहर में बढ़ते अपरात की घटनाओं पर अंकुष नहीं लगा पाने के लिए जिला एवम पुलिस परसासन को जिम्मेदा ठहराया युवासक्ती के जिला महासचिप गौरवानंद चौबे ने कहा कि विगत पांच सिप्तमबर को मुक्षदा बालिका विद्याले के समीव एक अपार्टमेंट के केर टेकर विनोद यादब का शब अपार्टमेंट के बाहर मिला था इस मामले की F.I.R. 8 सितमबर को दर्श की गई लेकिन अब तक पुलिस अपराधियों का सुराग पता लगाने में नाकाम रही है उन्होंने पुलिस पर अपराधियों से मिले होने का आरोप लगाया और सरकार से पीडित परिवार को न्याय दिलाने एवं आर्थिक सहायता मोहिया कराने की मांग की मृतक की पुत्री राखी कुमारी ने कहा कि 8 दिन का समय बीथ चुका है बाका फुली डुमर में शनिवार को स्वीप कारिक्रम के तहट महीला परियवेट चिकाओं एवं एनम ने परखंड कारियाल एवं फुली डुमर बजार वासियों को मतदान के लिए जागरूग किया पहले मतदान फिर जलपान का नारा लगाते हुए मतदाताओं को मतदान करने के लिए जागरूग किया गया साथी बताया कि लोकतंत्र की मजबूती के लिए मतदान के प्रती सचेत रहना जरूरी है कारिक्रम में प्रेविक्षा कंचन कुमारी, इश्चत आरा, ममता कुमारी समेत एनम एवं आसा कारिकरता मौजूद थी हरंत में चलते चलते एक नज़र डालते हैं आज की हेडलाइन्स पर पांच महिने बाद रेल का परिच्चालन हुआ शुरू, भागलपुर से दिल्ली के लिए रवाना हुई स्पेसल ट्रेन मांसिक तनाओ के कारण इंजिनरिंग के चातर ने फंदे से जूल कर दी अपनी जान, घर में मचा कोहराम पुर्व केंद्रिय मंत्री ने युवाश रमवाद कारिक्रम में की सिर्कत, नितिश शरकार पर साधा निसाना कहा डबल इंजिन की सरकार को जंता सिखाएगी सबक टी अन बी में बन रहे हैं संक्यक कल्यान चातर वासकाई वीवीपी कारिकरताओं ने किया वी रोध कॉलिज परसासन के खिलाप की जमकर नारेवाजी और समान समारो आयोजित कर जिले भर के शिक्छक को किया गया समानित पीटिये ने सेक्षनिक संस्थान खोलने की सरकार से लगाई गुहार फिलाल इस बुलेटिन में इतना ही नमस्कार